इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम गूगल ड्राइब के अंदर अपना जो गूगल ड्राइब में ओडियो या न्यूसिक कैसे सीव कर सकते हैं सिव्पल प्रोच से बहुत ज्यादा देख लेंगे तो आप इजली कर पाएंगे तो एक फॉल्डर में स्लैक कर लेता हूं जिस पर हमें जाना है यह यह द्राइब को को खुल ले के बाद यहां पर खुल ली है folder को select कर लेते हैं अब हमें क्या करना पड़ेगा न्यू प्लस न्यू वाले option पर जाना पड़ेगा इस पर जाने के बाद upload option आएगा तो upload पर क्लिक कर दीजेगा upload पर जाने के बाद यहां पर आपको बहुत सारे options दिखाई दिएगे आपको recent में जाना है और यहां पर आपको audio files दिख जाएगा यह music मिल जाएगा तो डायेट में जाने को option मिल जाएगा तो audio files में जाकर आप यहां से send कर सकते हैं या audio files में दो तिन files हो रहते हैं यहां पर क्लिक करते हैं तो यह हो गया music और फिर रिकोड़ रोगी है तो जो भी save करना चाहें यहां से audio file में music वग्यारा जो भी वह यहां पर save कर सकते हैं like मैं आप एक audio को यहां पर record करके save कर देता हूँ जैसे हमने यहां पर write की उसके बाद हमें यह upload पर सीधा लगा देनी है उसके बाद यहां पर save होना start हो जाएगा ठीक है यहां पर waiting to wi-fi बट इसको यहां पर आप जो है यहां पर click कर दीजिए तो यह यहां पर upload होनी start हो जाएगे देखिए यहां से resume कर दीजिए resume करने के बाद यह जो प्रोड start हो जाएगे इसके तो यह process रहता है यहां पर यह अप्र अप लोड आप देखेंगे न तो यहां पर upload होगा होगा बैक करके देखे तो भी यहाँ पर यह अप्लोड भी लेगा ठीए चाहे हैं यहाँ पर किलिक कर दीजिए आप आप चाहें तो इतना सा प्रोसेस रहता है इसका यह अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजेगा और चैनल को सस्क्राइब भी कर दीजेगा